हमस्कारा मेरा नाम डॉक्टर सुनीता राना अगर्वाल है मैं एक आई सर्जिन हूँ लेकिन इसके इलावा अब मैं जेनेटिक सर्जरी जीन तेरपी और स्टेम सेल थेरपी भी करती हूँ हम डॉक्टर अगर्वाल हॉस्पितल से हैं 15 इगल स्ट्रीट बैंगलो 25 जीन यूज होती है और मैं अपना ही एक एक्स्पीरियंस बताती हूँ आपको 15 साल पहले हम लोग जो आपरेशिंस करते थे हमारे इसी सेंटर पे मैं ही करती थी आपरेशिंस हम लोग अगर 20 आपरेशिंस करते थे रोज कैटराक्ट के मतलब मोत्या बिनके तो हम ग्लोकोमा जो कायद हिंदी में खाला मोत्या बोला जाता है तो उसके हम एक या दो ऑपरेशिंस पर दे के हिसाब से करते थे लेकिन पंदरा साल से अब हम जीन थेरपी करते हैं जहां पर हम पेशिंट का एक बूंद खून लेते हैं उंगली से उसी से हम मैना आड करके उसका अर्थ है मॉ खून से मिलता है तो वह आपके खून का ही आपका ही फीटल डियने बनाता है मतलब वह डियने जो आपका ही था जब आप अपने ममी के पेट में थे वह डियने जो आपके शरीर को बनाया वही डियने आज आपके शरीर को रिपैर करेगा यह इंजेक्शन हम आख में देते ह कि बाजू में देते हैं और इसके जरीए अब मैं देख रहे हूं कि हमको ग्लॉको मा के ऑपरेशन करने की ज़रूरत ही नहीं है। ग्लॉको मा का अर्थ है कि आँख के अंदर प्रेशर बहुत हाई हो गया है यह हाई प्रेशर के जरीए यह आपके नसों को दबाता और दीरे दीरे खतम हो जाते हैं नसे लेकिन जब हम जीन तरपी के इंजेक्शन देते हैं तो यह प्रेशर भी कंट्रोल में आ जाता है और हमको अपरेशन करने की जरुवत नहीं है अगर जो हमने अपरेशन करनी है तो आख का जो अंदर का पानी है उसको एक जरिया बनाना ह जैसे वो आख से बाहर निकलाए ताके वो प्रेशर नसों के उपर ना दे और अब यह हम जीन तरपी के जरिये जरूर कर सकते हैं